Assalamu alaikum, my name is Rohail and I am here with my group fellow Muhammad Ismail and we have been given the topic uh, human capital जो कि हमने worldbank की रिपोर्ट से लिया है। इसके अकॉर्डिंग uh, ये है कि ऑलमोस्ट 10 में से 5 uh, जो चिल्ड्रंस हैं वो स्कूल जाते हैं इन 1980s in developing countries. तो जो कि ये चेंज हो के 2015 में ये इंक्रीज़ हुआ जिसमें से 10 में से 8 बच्चे स्कूल जाते थे डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर। इसके अलावा अगर हम हेल्थ के बारे में बात करें तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो रेट है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में 1980 के अंदर मैक्सिमम 52 इयर्स था, जो चेंज हो के 2015 में वो अराउंड 62 इयर्स हो चुका है, 62 टू 65 इयर्स। As compare to develop countries हम अगर कोरिया की बात करें तो वो 85 इयर्स तक है लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट। ओवरऑल पूरी दुनिया में अगर हम एजुकेशन की बात करें तो इस टॉपिक के अकॉर्डिंग एजुकेशन में टू सिक्सटी मिलियन जो स्टूडेंट्स हैं, जो चिल्ड्रंस हैं वो स्टूडेंट्स नहीं हैं, वो किसी भी स्कूल में नहीं जाते, वो आउट ऑफ स्कूल हैं। हम नेफ्टा की बात करते हैं तो नेफ्टा में North American Free Trade Agreement है, उसके अंदर वो लोग ज़्यादा प्रोडक्टिव हुए लेबर जो लोग एजुकेटेड थे। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें ओवर व्यू था कि इस टॉपिक में क्या हो रहा है क्या नहीं। तो एक ओवरव्यू के अकॉर्डिंग ये जो टॉपिक है ह्यूमन कैपिटल, इसको समझने के लिए मेन चीज़ ये कि ह्यूमन कैपिटल को जानना बहुत ज़रूरी है। ह्यूमन कैपिटल बेसिकली इसमें ह्यूमन कैपिटल में ये कि आप इसमें नॉलेज आ जाता है, लर्निंग आ जाती है, स्किल्स आ जाते हैं, हेल्थ आ जाते हैं और आप लोगों को एक किस्म का एजुकेट करते हैं माशरे में इंडिविजुअल्स को कि वो इम्पोर्टेंट मेंबर हैं सोसाइटी का और उनके इंडिविजुअल एक्ट जो हैं वो रिफ्लेक्ट करते हैं सोसाइटी को एज अ होल। ओवरऑल पूरी दुनिया में जो यंग लोग हैं वो ना तो स्कूल में जाना प्रेफर करते हैं और ना ही अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस करते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये एक स्टडी फ़िलिपाइन के अंदर हुई थी जो इनके सेविंग अकाउंट के अंदर जितने भी पैसे थे स्टूडेंट्स के अंदर, उन्होंने वो फैसिलिटी दी थी कि ये आप बैंक से निकलवा सकते हैं बट आपको स्मोकिंग टेस्ट पास करना होगा। तो इस स्टडी के अकॉर्डिंग ग्रेजुअली जो स्मोकिंग करते थे स्टूडेंट्स उनकी तादाद डिक्रीज़ होगी और स्टूडेंट्स ने स्मोकिंग क्विट कर दी। अच्छा, मेन चीज़ ये आ जाती है what are the reasons for shortfall, क्योंकि डिफरेंट गवर्नमेंट्स अपनी पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस करवाते हैं, सब्सिडी इंट्रोड्यूस करवाते हैं, तो उसमें शॉर्टफॉल क्या है। उसके अकॉर्डिंग ये है कि अगर pursuing a good policy does not mean it will be effective और it will give you a political gain, क्योंकि एक अच्छी पॉलिसी लाजमी नहीं कि वो इफ़ेक्टिव हो, इफ़ेक्टिव तरीके से। इफ़ेक्टिव इस तरह से वो नहीं होती कि आपकी जो ब्यूरोक्रेसी होती है, ब्यूरोक्रेसी जो है वो उसके अंदर प्रॉपर इन्वॉल्व नहीं होती, वो इफ़ेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रही होती उन चीज़ों की।
अब इसी तरह की एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस करवाई गई थी नाइजीरिया के अंदर। नाइजीरिया में फ्यूल की जो सब्सिडी थी उसको ख़त्म करके एजुकेशन और हेल्थ के ऊपर सब्सिडी दी गई थी। लेकिन वहाँ पे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा था और लोग अनएजुकेटेड थे और उनकी प्रेफरेंसेस कुछ और थी पब्लिक की। तो वहाँ पे बहुत बड़ा प्रोटेस्ट अराइज हो गया नाइजीरिया में जिसकी वजह से गवर्नमेंट को अपना डिसीजन वापस लेना पड़ा। तो बाज़ औक़ात आप जो गवर्नमेंट जो डिसीजंस लेती हैं वो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाती। ड्यू टू सर्टन फैक्टर्स उसमें कल्चर भी आ जाता है, उसमें डिफरेंट फैक्टर्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाती। इसके अलावा मेन चीज़ ये कि जब आप गवर्नमेंट्स कोई भी पॉलिसीज़ बनाती हैं तो उसको सिनर्जेटिक वे में उस पॉलिसीज़ को बनाना चाहिए कि वो एक इंडिविजुअल जिस पे ह्यूमन कैपिटल की इन्वेस्टमेंट हो रही है, वो उसके एज अ चिल्ड्रन से लेके उसके अडल्ट होने तक वो सिनर्जेटिक वे में उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जाए। और इसमें मल्टीपल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स जो हैं उनको इन्वॉल्व होकर आपस में इंटीग्रेशन रख के तो तब पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना होता है, पॉलिसीज़ डिज़ाइन करनी होती हैं जो ह्यूमन कैपिटल की में इन्वेस्टमेंट के तौर पे यूज़ होती हैं। तो ये थोड़ा सा ओवरव्यू था regarding what is human capital और हमें इसको इम्प्लीमेंट क्यों करना चाहिए, इसके शॉर्टफॉल्स क्या हैं, इसमें हेल्थ के बेनिफिट्स आ जाते हैं, ह्यूमन कैपिटल में स्किल्स डेवलपमेंट आ जाती है, एजुकेशन आ जाती है और ये डायरेक्टली कंट्रीब्यूट करती है जीडीपी के अंदर in the longer run. Thank you so much. आगे Ismail आपको ब्रीफ कर देगा।
अस्सलाम जी, मेरा नाम मोहम्मद Ismail है, bahria_university में एमबीए का स्टूडेंट हूँ। और उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और कोरोना के इस मुश्किल वक्त में आप लोग अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे और क्वारंटीन का जो टाइम है उसको एक अच्छे और पॉजिटिव वे में गुजार रहे होंगे। तो जी आज हम थोड़ी सी बात करना चाहेंगे एक टॉपिक पे जिसका नाम है Building Human Capital, जो कि आजकल के दौर में। तो इस वीडियो के स्टार्ट में मैंने Rohail के साथ कोलैबोरेशन की है, आपने देखा होगा उसने बहुत अच्छा ह्यूमन कैपिटल एक्सप्लेन किया है और रिपोर्ट के हवाले से बहुत अच्छा बताया। मैं इस रिपोर्ट को ज़रा फर्दर लेके चलता हूँ और देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं। अच्छा जी, तो ह्यूमन कैपिटल से ही आगाज़ करते हैं कि ह्यूमन कैपिटल है क्या। सो ह्यूमन कैपिटल अगर गूगल की आप लिटरल डेफिनेशन में जाएंगे तो it's stock of habits, attributes, personality traits, knowledge जो कि एक इंसान को इकोनॉमिक वैल्यू की तरफ लेकर जाता है। जैसे एक लेबर को उसके इकोनॉमिक वैल्यू प्रोड्यूस करने की तरफ लेकर जाता है, वो आपका ह्यूमन कैपिटल है। सो, इस रिपोर्ट में बेसिकली जैसे Rohail ने पहले भी बताया कि Building Human Capital का जो चैप्टर नंबर फोर है उस पर हम बात कर रहे हैं और उसके हिसाब से जो है वो ह्यूमन कैपिटल कितना इम्पोर्टेंट है और कितना ज़रूरी है वो इस रिपोर्ट में मेंशन किया गया है। सो, इतना ये ह्यूमन कैपिटल ज़रूरी है कि worldbank ने एक रिपोर्ट शाया की है, वो मैं रिपोर्ट ज़रा खोल लेता हूँ।
world bank ने एक रिपोर्ट शाया की जिसका पूरा एक इसके ऊपर एक चैप्टर लिखा गया। सो, उन्होंने फिर क्या किया कि जब इसकी नेसेसिटी देखी गई तो उन्होंने एक ह्यूमन कैपिटल प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया। अब ह्यूमन कैपिटल प्रोजेक्ट जो है वो तो बेसिकली ह्यूमन कैपिटल प्रोजेक्ट के जो है वो तीन पार्ट्स हैं। ये डिज़ाइन किया गया था मेजरमेंट करने के लिए कि भाई किसी भी मुल्क को हम इस तरफ लेकर जाएं कि वो अपना ह्यूमन कैपिटल बिल्ड करें, और बेसिकली ह्यूमन कैपिटल ही जो है वो आपकी असल रिसोर्स है। तो उन्होंने इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जो कि मैं पढ़ देता हूँ। पहला पार्ट है across country metric the human capital index. उन्होंने एक इंडेक्स डिज़ाइन किया जिससे हम भाई एक कंट्री में मेजर तो कर सकें कि आया इस कंट्री में ह्यूमन कैपिटल कितना है, किस हद तक है। दूसरा उन्होंने लॉन्च किया programme of measurement and research to inform policy action. इस हिसाब से उन्होंने एक प्रोग्राम डिज़ाइन किया कि भाई डिफरेंट कंट्रीज़ में पॉलिसी क्या डेवलप की जाएगी ह्यूमन कैपिटल को बिल्ड करने के लिए। तीसरे नंबर पे आप programme of support for country strategies to accelerate investment in human capital. अब उन्होंने एक और लॉन्च किया है, इसको आप एज अ फंड कह सकते हैं, एज अ ट्रस्ट कह सकते हैं कि उन्होंने एक ऐसा प्रोग्राम लॉन्च किया कि भाई जिस कंट्री में ह्यूमन कैपिटल बिल्ड होगा उसको फंड कैसे करना है, उसमें पैसे कैसे हमने इन्वेस्ट करना है। तो बेसिकली ये तीन चीज़ें जो हैं वो ह्यूमन कैपिटल प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं। अच्छा, ह्यूमन कैपिटल को आ, सही डिफ़ाइन करने के लिए दो चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक है एजुकेशन और दूसरी है हेल्थ। एजुकेशन जो है उसमें हायर एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन कैपिटल को डिफ़ाइन करने में। और सेकंड हेल्थ में जो है कि भाई आपका वर्कर उसकी क्या मेंटल फिज़िकल हेल्थ है कि वो आपको कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट करके दे सके और अपनी स्किल्स जो है वो यूटिलाइज़ कर सके। अच्छा, ह्यूमन कैपिटल को समझने में सबसे बेसिक जो पहला क्वेश्चन दिमाग में आता है कि why is human capital important. वो ह्यूमन कैपिटल की इम्पोर्टेंस अगर हम देखें तो it's very important कि अगर एक कंपनी जो है वो अपने ह्यूमन कैपिटल में इन्वेस्ट कर रही है, यानी कि जितने भी उसके पास वर्कर हैं उनकी डेवलपमेंट में इन्वेस्ट कर रही है, तो उससे जो हमें बेसिक फ़ायदे हासिल होंगे वो ये है कि जी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ होगा, लेबर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ हो जाएगी, सही नॉलेज जो है वो सही जगह पे इस्तेमाल होगा। इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि ह्यूमन कैपिटल की इम्पोर्टेंस को बताते हैं कि भाई ह्यूमन कैपिटल एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्यों ज़रूरी है। अच्छा, अब इस चैप्टर में फ़र्दर जो एक्सप्लेन किया गया है वो यही है कि जी डिफरेंट कंट्रीज़ में क्या ह्यूमन कैपिटल चल रहा है और क्या इस प्रोजेक्ट को लेके क्या इंडेक्सेस वगैरह हैं। हम उस डिटेल में नहीं जाते। आ, मैं आपको बेसिकली एक बात बताना चाहता हूँ कि ह्यूमन कैपिटल की डेवलपमेंट जो है वो इंसान ने जैसे हम खुद को भी डेवलप करना आना चाहिए। जैसे अभी बेहतरीन क्वारंटीन का टाइम है तो फ्री ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन करें, हार्वर्ड के ओपन हैं, आप गूगल से डिफरेंट फ्री ऑनलाइन कोर्सेज ले सकते हैं। सो बेसिकली आप अपने आप को डेवलप करें। Human is now a capital and is considered a capital world wide आप अपने आप को डेवलप करें ताकि जो है वो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में आप एक अच्छा अपना रोल परफॉर्म कर सकें, जो कोर्सेज़ आपके नेसेसरी हैं जो आप समझते हैं कि मुझे फ़ायदा दे सकते हैं, वो आप हासिल करें और ऑनलाइन उसमें ये सारी चीज़ें बिल्ड अप करती हैं डेवलपमेंट को, आपकी इनर स्किल्स को। So that's all from my side and Rohail उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। सो, और क्लियर एक्सप्लेन हुआ होगा कि क्या चीज़ें ह्यूमन कैपिटल और इस रिपोर्ट के हवाले से क्या आजकल दुनिया में चल रहा है worldbank क्या कर रहा है। So that's all thank you for watching and stay tuned bye bye.